Hello friends, welcome back to Darpan Boutique. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सब लोग ठीक होंगे। आज फ्रेंड्स हम लेकर आए हैं आपके लिए Katori Blouse, क्योंकि Katori Blouse के हमारे पास इतने सारे कमेंट आए, इतने सारे कमेंट आए जो कि हम गिन भी नहीं सकते हैं। इतने कमेंट आ चुके हैं हमारे पास कि Katori Blouse बनाना बताइए। तो आज हम आपको यही सिखाने वाले हैं Katori Blouse को इजी मेथड से कैसे बनाना है आपको। और Katori Blouse जो होता है ना वो बहुत ही ज़्यादा इजी होता है। मैं जब आपको एक बार डिटेल में समझाऊंगी तो आपको एक बार में ही समझ में आ जाएगा। चलिए करते हैं कटिंग करना स्टार्ट। यहाँ पर हमने अस्तर लिया है एक मीटर। अस्तर को हमने ऐसे डबल फोल्ड में रखा है, ऐसे कर। ये हमारा नाप के लिए ब्लाउज है, इसी के नाप से हम इसकी कटिंग करने वाले हैं। पहले चाहिए हमें मेजरमेंट, तो हम इस ब्लाउज का मेजरमेंट लेने वाले हैं। तो यहाँ से हमने इंची टेप को रखा है शोल्डर के पास से, और ब्लाउज की लंबाई हमारी साढ़े तेरह इंच की है। हमें लेकिन इस ब्लाउज को बड़ा बनाना है साढ़े चौदह इंच का। तो हम ब्लाउज की लंबाई कितनी रखने वाले हैं, साढ़े चौदह इंच। अब हमें इसकी फिटिंग नापना है। यहाँ से इंची टेप को रखेंगे और ऐसे एकदम टाइट खींच कर नापना है। तो फिटिंग आ रही है हमारी साढ़े इक्कीस इंच, चेस्ट की फिटिंग आ रही है साढ़े इक्कीस। अब यहाँ पर कमर की फिटिंग मेजर करेंगे तो कमर की फिटिंग है हमारी साढ़े सोलह इंच। सारा मेजरमेंट हमें लिख कर रखना है। अब हमें स्लीव्स का नाप लेना है। तो स्लीव्स है हमारी साढ़े पाँच इंच की और स्लीव्स की फिटिंग है, और स्लीव्स की फिटिंग आ रही है पौने आठ इंच। तो पौने आठ को जब हम डबल करेंगे तो कितना हो जाएगा, साढ़े पंद्रह इंच। फ्रंट साइड का गला हमारा पाँच इंच का है और बैक साइड का गला हमारा साढ़े नौ इंच का है। हमने ब्लाउज का पूरा मेजरमेंट ले लिया है। देखो ये हमारा मेजरमेंट है, इसी मेजरमेंट के अकॉर्डिंग हम कटिंग करने वाले हैं। अब हम इसकी मार्किंग करना स्टार्ट कर रहे हैं। तो कपड़े को हमने यहाँ से डबल फोल्ड में रखा हुआ है। ये हमारा बंद वाला हिस्सा है और ये हमारा खुला वाला हिस्सा है। तो यहाँ पर हमें कपड़े को सीधा करने का मार्किंग करना है। पहले हम बैक पार्ट निकालेंगे। अब ब्लाउज की लंबाई हमारी साढ़े चौदह इंच है, तो एक इंच प्लस करेंगे इसमें और साढ़े पंद्रह इंच पर मार्किंग करेंगे। एक इंच हमने क्यों प्लस किया है, आधे इंच सिलाई में हमारा नीचे साइड दबेगा, आधे इंच हमारा ऊपर साइड दबेगा, तो एक इंच हो जाएगा, इसलिए हमने लंबाई में एक इंच प्लस कर लिया है। अब शोल्डर की मार्किंग करना है हमें साढ़े पाँच इंच पर, क्योंकि हमारे डीप नेक है इसलिए हम शोल्डर साढ़े पाँच इंच रख रहे हैं। और अगर आपको समझ में नहीं आते हैं कि आपको शोल्डर कितने रख लेना चाहिए, तो जो ब्लाउज आपके पास मेजरमेंट के लिए आया होगा आपको उसी से नाप लेना है। देखो यहाँ से हमने इंची टेप को रखा, यहाँ से यहाँ तक देखो ये कितना आ रहा है, दस इंच। तो आधे आधे इंच दोनों साइड सिलाई में भी दबा होगा तो ये ग्यारह इंच हो गया होगा। तो जब हम ग्यारह का आधा करेंगे तो कितना हो जाएगा, साढ़े पाँच इंच। तो साढ़े पाँच इंच पर हमने मार्किंग कर ली। अब यहाँ से इंची टेप को रखेंगे। अब हमें आर्महोल्स का निशान लगाना है, तो वो कैसे लगाएंगे हम, देखो जो हमारे पास मेजरमेंट के लिए ब्लाउज है, शोल्डर के पास हमें इंची टेप को रखना है और इसको नाप कर देखेंगे ये कितना आ रहा है। और अब हम इसे नापेंगे कैसे, देखो ये जो हमारी गोलाई है ना, इस गोलाई के पास हमें स्केल को रखना है। तो देखो स्केल हमारा हमने एकदम सीधा रखा है, तो सीधा रखने पर कितना आ रहा है हमारा यहाँ से यहाँ तक छह इंच। छह इंच पर ही क्रॉस कर रहा है स्केल। इसको आर्महोल्स की मार्किंग हम छह इंच पर करेंगे।
अब हमें फिटिंग के निशान लगाना है। तो देखो चेस्ट की फिटिंग हमारी साढ़े इक्कीस इंच थी आधे में, तो अब हमें इसे फोर से डिवाइड नहीं करना होगा क्योंकि हमारा, हमने नाप ब्लाउज से लिया है, तो हमने आधे में नाप लिया है, तो फिर बस हमें आधा ही और करना होगा। साढ़े इक्कीस का हम जब आधा करेंगे पौने ग्यारह इंच आएगा। अब हम कमर की फिटिंग लगाएंगे। कमर की फिटिंग हमारी साढ़े सोलह इंच है। साढ़े सोलह का जब हम आधा करेंगे तो सवा आठ इंच आएगा। सवा आठ इंच पर हमने निशान लगा लिया। अब हमें एक इंच यहाँ पर एक्स्ट्रा निशान लगाना है क्योंकि यहाँ पर ब्लाउज में कमर पर डाट भी डलती है, तो एक इंच हमारा हो जाएगा कमर पर डाट डालने का। अब इन निशानों को लंबा कर लेंगे, इन दोनों निशान को हम आपस में मिला लेंगे और यहाँ पर हम डेढ़ इंच का मार्जिन लेंगे। अब यहाँ पर हमें एक निशान लगाना है, तो जितने हमारे शोल्डर थे उससे हमें आधे इंच यहाँ पर कम निशान लगाना है। तो शोल्डर की जब हमने मार्किंग की थी तो हमारी कितनी आई थी, साढ़े पाँच इंच, तो हमें यहाँ पर पाँच इंच पर निशान लगाना होगा, आधे इंच कम। हम इसे एकदम सीधा नहीं रखेंगे, हम इसे हल्का सा क्रॉस में रखेंगे। आधे इंच कम निशान लगाया है, जितने भी आपके शोल्डर होंगे उससे आपको आधे इंच कम पर निशान लगाना है। अब हम पीछे गले के निशान लगाएंगे। पीछे गले की विड्थ हमें सवा दो इंच रखना है और गले की लंबाई हमारी साढ़े नौ इंच थी, तो आधे इंच हम इसमें बढ़ा लेंगे। दस इंच पर हमें निशान लगाना है और नीचे साइड भी हमें सवा दो इंच गले की विड्थ रखना है। स्केल से सीधी लाइन ड्रॉ कर ली है। अब इसमें हमें गोल गोल गला ड्रॉ कर लेना है। तो हमने इस वाले फैब्रिक को इस साइड घुमा लिया है और यहाँ पर ऐसे डॉट डॉट करके राउंड शेप दे देना है। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। यहाँ पर हमें कट लगा देना है और नीचे साइड से भी इसको काट कर हटा देना है। अस्तर को भी हम साइड में करेंगे। अब देखो हमें आगे का पार्ट कटिंग करना है तो उसके लिए हमें पेपर पर कटिंग करना होगी। हमने यहाँ पर एक पेपर लिया है, उसको यहाँ से ऐसे फोल्ड कर लेंगे। और फोल्ड आपको कितना करना है, ये जो हमारा बैक पार्ट है ना उससे हमें थोड़ा सा बड़ा रखना है। पेपर को हम पहले सीधा कर लेंगे। अब यहाँ पर हमें एक इंच पर निशान लगाना है। ये जो हमने एक इंच पर निशान लगाया है, यहाँ से हमें अपना बैक पार्ट रखना है। एक इंच हमें फ्रंट पार्ट को बैक पार्ट से बड़ा रखना है। जैसा हमारा बैक पार्ट है वैसा ही हमें फ्रंट पार्ट भी ड्रॉ कर लेना है। जैसा हमारा बैक पार्ट है ना वैसी इसमें हमें मार्किंग करनी है। और यहाँ पर हमने ये चेस्ट का जो कट लगा हुआ है ना वहाँ पर हमने इसमें क्रॉस भी कर लिया है। अब हमें फ्रंट साइड का नेक ड्रॉ करना है। तो नेक विड्थ हमारी सवा दो इंच है। बैक पार्ट की नेक विड्थ हमने सवा दो इंच रखी थी, तो हमें फ्रंट पार्ट की नेक विड्थ भी सवा दो इंच रखना है। आगे गला हमारा पाँच इंच का है तो साढ़े पाँच इंच पर हमें निशान लगाना है। नीचे साइड की नेक विड्थ भी हमें सवा दो इंच रखना है। अब लाइन खींचकर बॉक्स बना लेंगे।
और इसमें भी हमें गोल गला ड्रॉ कर लेना है। गोल गला ड्रॉ कर लिया। ये तो हमारा जैसा पीछे का पार्ट था वैसे ही हमने आगे का पार्ट ड्रॉ कर लिया है। इसमें हमने अभी कुछ भी चेंज नहीं किया है, बस हमने एक इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा लिया है। एक इंच हमें बस इसको बड़ा रखना है। अब यहाँ से हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है। यहाँ पर हमने डेढ़ इंच पर निशान लगाया। ये जो हमने डेढ़ इंच का निशान लगाया है वो क्यों लगाया है, क्योंकि ये देखो अभी हमारा हम कटोरी वाला ब्लाउज कटिंग कर रहे हैं, तो यहाँ से लेके यहाँ तक हमें ये कितना बड़ा रखना है उसके लिए हमने ये निशान लगाया है। जो भी आपका गले का साइज हो, पाँच की जगह साढ़े पाँच भी हो सकता है, छः भी हो सकता है, सात भी हो सकता है। तो आपका जितना भी बड़ा आगे का गला होगा उसके बाद जो आपकी ये क्रॉस वाली लाइन रहेगी ना, उससे आपको डेढ़ इंच ऊपर जाना है। यहाँ पर हम डेढ़ इंच ऊपर चले गए। फिर उसके बाद हमें बेल्ट की मार्किंग करनी है। तो देखो आप बेल्ट इससे नाप कर भी रख सकते हो और ऐसे ही बिना नापे भी रख सकते हो। तो ये जो बेल्ट है हमारा, देखो यहाँ से यहाँ तक हमारा तीन इंच का है, आगे साइड हमारी लंबाई तीन इंच है और यहाँ से पौने दो इंच है। अगर आपके पास नाप के लिए ब्लाउज नहीं भी है तब भी आपको यहाँ पर ये वाला जो निशान है आगे वाला ये चार इंच पर लगाना है और ये वाला निशान आपको पौने तीन इंच पर निशान लगाना है। स्केल को ऐसे तिरछा करके रखेंगे, इससे इसको मिला देंगे। बेल्ट के निशान आप सभी को ऐसे ही लगाना है। यहाँ से लेके यहाँ तक हमने चार इंच रखा है, ये सबके लिए फिक्स है। अगर आपको बेल्ट थोड़ा छोटा बनाना है तो आप इसे साढ़े तीन इंच भी रख सकते हो। और यहाँ से यहाँ तक हमने पौने तीन इंच रखा है। अब पौने तीन इंच वाले निशान के पास से इस वाले निशान को मिला दिया है। देखो अभी हमने बेल्ट के निशान लगा लिए और नेक के निशान भी लगा लिए। अब हमें साइड वाला तीरा निकालना है और सामने की चोली निकालना है। वो हमें फॉर्मूले के हिसाब से निकालना होती है, सभी के लिए अलग अलग चोली कटिंग होती है। तो उसका फॉर्मूला क्या रहेगा, जितना भी आपका चेस्ट है, तो चेस्ट है हमारा चालीस इंच। अब इसको हम सिक्स से डिवाइड करेंगे। अभी हमने जो नाप लिया है वो हमने ब्लाउज से नाप लिया है, तो ब्लाउज में कुछ ना कुछ लूजिंग ऐड होगी इसलिए तो ये यहाँ पर हमारा साढ़े इक्कीस इंच है। लेकिन अगर हम बॉडी से नाप लेते तो यही फिटिंग हमारी चालीस इंच आएगी। जब पूरे राउंड में हम नापेंगे तो यही फिटिंग हमारी चालीस इंच आएगी। दो ढाई इंच की हम लूजिंग ऐड वैसे भी करते ही हैं जब भी कोई ब्लाउज कटिंग करते हैं या फिर सूट कटिंग करते हैं। तो जब हम इसमें दो इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो बयालीस इंच हो ही जाएगा वो। तो अभी हम चालीस के हिसाब से इसमें कटोरी निकालने वाले हैं। चालीस का हम डिवाइड कर देंगे सिक्स से, तो देखो फोर्टी डिवाइड सिक्स तो कितना हो जाएगा हमारा सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स। तो ये सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स कहाँ आएगा हमारा, देखो ये हमारा सिक्स हो गया और आधे इंच और जब हम ले लेंगे तो हमारा साढ़े छः इंच हो जाएगा। ये छः इंच हो गया, ये साढ़े छः इंच हो गया। और अगर हमारा यहाँ पर आ जाता तो हमारा पौने सात इंच हो जाता, मतलब सिक्स पॉइंट सेवेंटी फाइव हो जाता, लेकिन हमारा सिक्स सिक्स आया है। तो हमें यहाँ पर मार्किंग कितने पर करनी होगी, साढ़े छः के बाद एक लाइन। तो यहाँ पर हमें इंची टेप को रखना है और साढ़े छः के बाद एक लाइन पर निशान लगा लेना है।
यहाँ से लेके यहाँ तक हमने निशान लगा लिया। अब यहाँ से इस वाली मार्किंग को हमें इससे लाकर मिलाना है। कहाँ मिलाना है? इससे। यहाँ पर एक इंच पर निशान लगाएंगे। एक इंच तक तो हमें सीधा ही रखना है। और ये वाली मार्किंग करने से पहले यहाँ पर आपको कितना रखना है वो भी हम बता देते हैं। यहाँ पर हमें पहले क्रॉस वाली लाइन लेना होगी। जितना हमारा शोल्डर है उतना ही हमें यहाँ पर निशान लगाना है। अब यहाँ पर ऐसी तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। ये हमारा बैक साइड का आर्महोल्स है। अब हमें फ्रंट साइड का आर्महोल्स ड्रॉ करना है। फ्रंट साइड का आर्महोल्स हम पौने एक इंच अंदर साइड रखेंगे, यहीं से शेप ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से। अब ये जो हमारी क्रॉस वाली लाइन है, यहाँ से आपको कितना रखना है, देखो यहाँ से अब हम इंची टेप को रखेंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक हमें दो इंच रखना है। देखो अगर आपको याद नहीं रहता कि हमें कितना रख लेना चाहिए तो आप जिसके भी ब्लाउज का बना रहे हैं उसका ये जो बीच का सेंटर वाला हिस्सा होता है ना, ये जो राउंड जाता है उस वाले सेंटर को आप नाप कर भी देख सकते हैं। तो देखो अभी ये कितना है, सवा एक इंच। यहाँ से लेके यहाँ तक ये सवा एक इंच है। आधे इंच हमारा यहाँ पर सिलाई में दबा होगा, आधे इंच सिलाई में यहाँ पर दबा होगा। तो देखो आधे इंच हमने यहाँ पर ले लिया और आधे इंच हमारा यहाँ पर रहेगा, तो ये हमें सवा दो इंच पर निशान लगाना होगा। तो यहाँ से लेके यहाँ तक आपको सवा दो इंच पर निशान लगाना है। ये मैंने सवा दो इंच पर निशान लगा दिया। ये हमारे पास फ्रेंच कर्व है, इससे भी आप मिला सकते हो और डायरेक्टली भी आप मिला सकते हो। अगर आपको डायरेक्टली हाथ से मिलाने की आदत नहीं है तो आप फ्रेंच कर्व से मिलाओ। ऐसे थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे और इसको भी यहाँ से ऐसे राउंड करके मिला लेंगे। अब हमें इस वाली लाइन के पास से कटिंग नहीं करनी है, हमें करनी है इस वाली लाइन के पास से कटिंग। देखो जब हमने बेल्ट के निशान लगाए थे तो हमने नीचे वाली साइड से लगाए थे, तो आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है। ये जो हमने एक इंच फैब्रिक एक्स्ट्रा रखा था, जब हम बेल्ट की यहाँ से कटिंग करेंगे तो हमारा एक इंच फैब्रिक उसमें चला जाएगा। एक इंच फैब्रिक हमारा सिलाई में चला जाएगा, आधे इंच हमारा यहाँ पर चला जाएगा, आधे इंच हमारा यहाँ पर चला जाएगा। इसलिए हमने इस वाले फैब्रिक को एक इंच बड़ा कर रखा था। तो आपको भी ध्यान से एक इंच फैब्रिक बड़ा कर रखना है। बेल्ट को हमने यहाँ से कटिंग किया है। अब इसको यहाँ से हल्का सा राउंड शेप दे देंगे, ज़्यादा नहीं करना है, हल्का हल्का सही करना है। देखो बस इतना। हमारा बेल्ट और हमारा तीरा तो एकदम परफेक्ट है, इसमें हमें कुछ भी चेंज नहीं करना है। यहाँ पर फिटिंग का कट लगाएंगे। अब ये जो हमारी कटोरी है इसको लेकिन हमें चेंज करना होगा। अगर हम इतनी बड़ी कटोरी लगा देंगे तो हमारी ये सही नहीं बैठेगी, बहुत ज़्यादा टाइट होगी, इसलिए हमें एक दूसरी कटोरी कटिंग करना होगी। अब हमने एक दूसरा पेपर ले लिया है। पेपर को आपको थोड़ा सा बड़ा लेना है। जब हम कटोरी में यहाँ पर एक्स्ट्रा फैब्रिक रखें तो वो आराम से हो जाए हमें। अब हमें कटोरी कट कैसे करना है, देखो यहाँ पर अगर हम ऐसे रखेंगे तो ये कटोरी हमारी एकदम सीधी कटोरी हो जाएगी, पर हमें सीधा नहीं रखना है, हमें रखना है ऐसा ओ रिब में, तिरछे में हम इसे रखेंगे। अब जैसी हमारी ये वाली कटोरी है वैसी हमें पहले एक मार्किंग कर लेनी है।
जैसे हमारी ये वाली कटोरी थी वैसे ही हमने एक दूसरी कटोरी का निशान लगा लिया है। अब हमें इसमें प्लस करना होगा, क्योंकि यहाँ पर हमारी जो डाट आती है ना, तो हमारी ये कटोरी छोटी पड़ने लगती है। तो जो हमें डाट डालना है उसके लिए यहाँ पर हमें फैब्रिक एक्स्ट्रा रखना होगा। एक्स्ट्रा रखने के लिए पहले हमें पता होना चाहिए कि हमारी किस साइज में कितनी बड़ी डाट डलती है, तो पहले हम वो देखेंगे। देखो ये हमारा वेस्ट डाट चार्ट है, इसके अकॉर्डिंग ही हमें डाट इसमें डालनी है। तो अभी जो हमारा साइज है वो है चालीस इंच, चालीस चेस्ट है हमारा। चालीस इंच के हिसाब से हमारी डाट जो आएगी वो आएगी पौने तीन इंच की, टू पॉइंट सेवेंटी फाइव की। इसके अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर एक्स्ट्रा रखना होगा। ये जो डाट चार्ट है वो हमने सभी के लिए बनाया है, तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं। तो देखो अब हमें यहाँ पर कितना बढ़ाना है, यहाँ पर हमको पौने तीन इंच बढ़ाना है। तो पौने तीन इंच हमें कितना किस साइड बढ़ाएंगे और कैसे बढ़ाना है वो देख लेते हैं। यहाँ से लेके यहाँ तक का पहले हमें बीच का सेंटर निकालना है। सेंटर निकालेंगे, यहाँ पर एक लंबी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। यहाँ पर हमें डेढ़ इंच पर निशान लगाना है और ये जो डेढ़ इंच का निशान है ये सभी के लिए फिक्स है, सबको यहाँ पर डेढ़ इंच पर ही निशान लगाना है। अब जो हमें पौने तीन इंच, पौने तीन इंच डाट का जो हमें बढ़ाना है उसका हम आधा कर लेंगे, क्योंकि आधा हमें इस साइड बढ़ाना है और आधा हमें इस साइड बढ़ाना है। तो आधा करेंगे तो कितना हो जाएगा हमारा पौने तीन। अगर हम तीन का आधा करते तो डेढ़ इंच हो जाता हमारा, लेकिन हम पौने तीन इंच का आधा कर रहे हैं तो एक लाइन कम आएगी हमारी। तो डेढ़ इंच में हमने एक लाइन कम यहाँ पर निशान लगाया है और डेढ़ इंच में एक लाइन कम हमें यहाँ पर निशान लगाना है। दोनों साइड हमने ये वाला निशान लगाया। अब ये जो निशान लगाया ये सबके लिए फिक्स नहीं है, ये अलग-अलग निकलेगा, आपको अपने चेस्ट की फिटिंग के अकॉर्डिंग निकालना होगा। और मैंने वैसे भी आपको बता दिया है कि डाट आपको चेस्ट की फिटिंग के अकॉर्डिंग कितनी बड़ी डालना है, तो आप इसके अकॉर्डिंग देख लेना। और फिर जितनी भी आपकी डाट निकली है उसका आपको हाफ कर लेना है, फिर हाफ इस साइड जितना आया है आधा आधा कर देंगे, मतलब दोनों साइड हमारा आधा आधा आ जाएगा। फिर आधे इंच हमें यहाँ पर एक्स्ट्रा रखना है, आधे इंच हमने यहाँ पर सिलाई मार्जिन के लिए रख लिया है और आधे इंच इस साइड भी हम सिलाई मार्जिन के लिए रखेंगे। यहाँ पर भी हमें आधे इंच सिलाई मार्जिन रखना है और इधर पर भी हमें सिलाई मार्जिन रखना है। देखो हमने कहाँ कहाँ सिलाई मार्जिन बढ़ाया, यहाँ पर, यहाँ पर, और जो हमारे डाट के बाद जो जितनी हमारी डाट थी उसके बाद भी हमने आधे इंच सिलाई मार्जिन रखा है और यहाँ पर भी आधे इंच सिलाई मार्जिन रखा है और यहाँ पर हमने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखा है। अब इस वाली लाइन से इसको मिलाएंगे और इससे इसको मिला देंगे। अब यहाँ पर ऐसे राउंड शेप देते हुए आपको मार्किंग करनी है। यहाँ से हमने फ्रेंच कर्व रखा है आधे इंच दूर से, फिर यहाँ पर रखेंगे और इसको इससे लाकर मिला लेंगे। अब यहाँ पर एक तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे। अब देखो यहाँ से लेके यहाँ तक जो हमारी कटोरी है इसको पहले काटने से पहले आपको इससे मेजर करके देख लेना है, कहीं ये कम तो नहीं हो रही है। देखो ये हमारी अभी यहाँ से लेके यहाँ तक इतनी बड़ी हो रही है और हमको वैसे भी बड़ी ही चाहिए, क्योंकि जब हम इसमें सिलाई लगाते हैं तो ये हमारी बड़ी ही लगती है कटोरी। जो हमने दूसरी वाली कटोरी की निशान लगाए ना, दूसरी वाली साइड से हमें कटिंग करना है।
ये हमने कटोरी कटिंग कर लिया है। अब यहाँ पर एक कोना टाइप का बन जाता है तो हल्का सा हमें इसको कोने को कट कर देंगे और इसको यहाँ पर राउंड कर लेंगे। यहाँ पर हमारा कोई भी पॉइंट नहीं बनना चाहिए। अब देखो इसको हम मेज़र करके देखेंगे, जब हम इसको इसमें फिट करेंगे तो ये हमारी सही बनेगी या नहीं बनेगी, इसको हम नाप कर देख लेंगे। तो देखो यहाँ से हमने इसको रखा, जब हम इसको लगाएंगे तो ये ऐसे करके लगेगी हमारी, और ये देखो हमारी बिल्कुल सही आ रही है। इतनी सी हमारी बड़ी हो रही है, इतनी सी मतलब पॉइंट टू फाइव जितनी हमारी बड़ी हो रही है। तो आप चाहो तो इसे पहले भी कटिंग कर सकते हो और अगर आप चाहो तो इसे बाद में भी कटिंग कर सकते हो, जब आप इसको यहाँ पर ऐसे अटैच कर लोगे और फिर अगर आपकी थोड़ी सी यहाँ पर बड़ी रहेगी तो आप इसको बाद में भी लेवल में मिला सकते हो। तो अभी हमारी पेपर पे कटिंग हो गई है। तो मैंने बोला था ना कटोरी वाला ब्लाउज बहुत ईजी होता है, तो देखिए आप लोगों को मैंने सिखाया ना कटोरी वाला ब्लाउज, तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आप भी अब सारे टाइप के ब्लाउज बनाना सीखना चाहते हैं तो आप हमारी क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। क्लास ज्वाइन करने के लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना होगा, वहाँ पर आपको हमारी application Darpan boutique classes app को डाउनलोड कर लेना है और वहाँ पर आपको मिलेगी blouse beginner to master class. Blouse beginner to master class को आपको ज्वाइन कर लेना है और इसकी फीस है ओनली उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए। और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। अब हम ये जो हमने कटिंग की है वही कटिंग हमें अब अस्तर पे भी करना है। फ्रंट पार्ट को कटिंग करने से पहले हम बैक पार्ट से इसको मेजर करके देख लेंगे कि हमारा एकदम परफेक्ट आएगा या नहीं आएगा। तो देखो कैसे हमें मेजर करना है। पहले हम अपना तीरा लेंगे और बैक पार्ट के ऊपर रख लेंगे। तो देखो यहाँ से हमारा ये जो हमने कट लगाया था वो हमारा मिल गया और देखो आगे वाली गोलाई भी हमारी सही मिल रही है और ये वाली लाइन सही है और ये भी सही है। तो हमारा जो तीरा है यहाँ तक तो हमारा सही है। अब हमारा बेल्ट यहाँ पर ज्वाइंट होगा, को हम यहाँ पर रखेंगे बेल्ट को। यहाँ पर हमने ऐसे बराबरी से रख लिया है, नीचे साइड से भी ऐसे बराबर आना चाहिए। अब देखो आधे इंच हमारा यहाँ पर ये सिलाई में दब जाएगा, तो हमने आधे इंच इसको यहाँ पर फोल्ड कर दिया है। आधे इंच हमारा ये भी सिलाई में दब जाएगा, तो ये हमारा यहाँ से लेके यहाँ तक ये, ये भी हमारा सही है एकदम, क्योंकि देखो इतना ही है, इसको भी यहाँ पर फोल्ड करेंगे तो ये आधे इंच ही फोल्ड होएगा, बस इससे ज़्यादा बड़ा नहीं है। अगर आपका ये वाला जो हिस्सा है ना ये अगर बड़ा हो रहा हो तो आप यहाँ से थोड़ा सा कट भी कर सकते हो, तो सही आ जाएगा आपका। तो अभी हमारे ये दोनों चीज़ सही हैं। अब हम अपनी कटोरी को भी मेज़र कर लेंगे। तो कटोरी तो हमने पहले ही मेज़र कर ली थी, हमारी सही आ रही थी। कटोरी को आपको ऐसे ही मेज़र करना है। देखो ये एकदम हमारी बराबर आ रही है, तो मतलब कि हमारे ये जो हमने कटिंग की है वो हमारे एकदम सही है। अब हम अपना अस्तर लेंगे। अब हमने इसको इस साइड घुमा दिया है। जब हमारा, जो हमारी हुक और हाई की पट्टी लगती है ना, तो वहां पर हमारा आधे इंच एक्स्ट्रा दबता है, तो यहाँ पर हमें आधे इंच एक्स्ट्रा रखना होगा। देखो हमने यहाँ पर भी आधे इंच एक्स्ट्रा रखा था ना पहले ही, तो ऐसे ही आपको यहाँ पर भी आधे इंच एक्स्ट्रा रखना होगा। जैसा हमारा ये वाला बेल्ट है वैसा ही वैसे ही हमें इसको कटिंग कर देना है। ये जो हमारी किनारी थी ना इसको एक्स्ट्रा ले लिया है क्योंकि इसको हम कटिंग करके हटाएंगे। बेल्ट हमारा कट हो गया, तो कटोरी को हम यहाँ पर रखेंगे और एक वाली साइड करके। अब यहाँ पर हम अपना तीरा रख लेंगे और इसी के बराबरी से कटिंग करेंगे।
ये हमारी कटोरी निकल गई। तो हमने इसको एकदम ऐसे सीधा करके रख लिया। अब इसी की बराबरी से इसको भी कटिंग कर देंगे। पेपर को डायरेक्ट रख के कटिंग नहीं करना चाहते हो तो आप ऐसे निशान भी लगा कर कटिंग कर सकते हो। ऐसे डायरेक्टली निशान लगा लो और फिर पेपर को आप साइड कर दो। ये हमारा तीरा भी कटिंग हो गया है। अब ये जो हमारा अस्तर बचा है इसमें से हमें स्लीव्स कटिंग करना है। तो स्लीव्स की लंबाई हमें साढ़े पाँच इंच रखना है और स्लीव्स की चौड़ाई हमें साढ़े पंद्रह इंच रखना है। तो ये हमारा जो फैब्रिक है ये हमारा डबल में है। अब इसको यहाँ से एक बार और फोल्ड कर देंगे तो ये हमारा फोर फोल्ड हो जाएगा। हम इसे पूरा फोल्ड नहीं कर रहे हैं क्योंकि इसमें हमारी फिर चौड़ाई नहीं निकलेगी, जिससे कि हमारी चौड़ाई भी आराम से निकल जाए। तो देखो आपको कैसे नापना है कि हमें कितनी चौड़ाई रखना होगी। आपको इसको अपना ब्लाउज लेना है, इसके ऊपर रखना है और फिर इसको ऐसे नाप कर देख लीजिए आप। देखो अभी ये हमारा यहाँ से यहाँ तक इतना बड़ा ही है, डेढ़ इंच आपको बड़ा रखना है। अब देखो आधे इंच हमारा यहाँ पर सिलाई में दबेगा तो आधे इंच हमने यहाँ पर निशान लगाया है। साढ़े पाँच इंच की आस्तीन है हमारी तो छह इंच पर निशान लगाएंगे, आधे इंच हमारा सिलाई में यहाँ पर दब जाएगा। अब यहाँ पर एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। अगर आपके पास नाप का ब्लाउज है तो आप उससे भी निशान लगा सकते हो। ऐसे रखना है आपको। ये हमारा नीचे सिलाई का है, इसको हमने रख लिया। यहाँ से लेके यहाँ तक हमने आस्तीन जितनी है उतने पर निशान लगा लिया और आधे इंच हमने यहाँ पर सिलाई का रख लिया। तो ये देखो अगर आप डायरेक्टली भी कटिंग करोगे तब भी आपकी सही हो जाएगी, आप ब्लाउज को रख के करोगे तब भी सही हो जाएगी। देखो अब यहाँ पर भी हमारा आधे इंच सिलाई में दबेगा तो हमने आधे इंच यहाँ पर रख लिया। अब ये हमारा यहाँ पर दब चुका है तो यहाँ पर हमें आधे इंच ऊपर साइड निशान लगाना है, इसको हमने साइड में कर दिया। यहाँ से यहाँ तक हमारा साढ़े तीन इंच डाउन होता है और ये जो साढ़े तीन इंच डाउन करने का फॉर्मूला है ये सबके लिए फिक्स होता है। अब यहीं से हम स्लीव्स का शेप ड्रॉ करेंगे और यहाँ पर हमारी फिटिंग आ रही है, ये हमारा मार्जिन हो जाएगा। अब इसी निशान से कटिंग कर देंगे, यहाँ पर एक कट लगा देंगे। अब यहाँ पर देखो ये हमारा, ये इतना हमारा फैब्रिक कम है तो यहाँ पर हमें एक छोटी सी कली लगाना होगी। तो हमने एक कपड़े को लिया है, इसको हमने आधे इंच ऊपर चढ़ा कर रखा है। अब इसी की बराबरी से इसकी कटिंग कर देंगे। कली को हमने बाहर निकाल लिया। अब यहाँ से कटिंग करके अलग-अलग कर देंगे। कली हमारी यहाँ पर ज्वाइंट हो जाएगी। अब कली को साइड में करेंगे और जो ऊपर वाला फैब्रिक है उसको भी साइड में करेंगे। ये हमारे दो फैब्रिक हैं, दो को हमने ऊपर कर लिया है और नीचे वाले दो में हमने गोलाई कर दी है और ये गोलाई हमने पौने एक इंच की ली है और यहाँ से यहाँ तक इसको बराबर लेवल में मिलाएंगे, ऐसे राउंड करते हुए। स्लीव्स की कटिंग भी हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम अपने मेन फैब्रिक की कटिंग करेंगे। ये हमने अपना मेन फैब्रिक ले लिया है। देखो यहाँ पर बॉर्डर है और यहाँ पर भी बॉर्डर है। तो एक साइड की बॉर्डर हम स्लीव्स पर लेंगे और एक साइड की बॉर्डर हम बैक पार्ट में लेंगे। तो यहाँ से हमने इसको फोल्ड कर दिया है। यहाँ पर हम बैक पार्ट रखेंगे, तो यहाँ से हम चोली रख लेंगे इस तिरछा करके। देखो इस तरह से हमने रख लिया तीनों को अच्छे से जमा कर। अब जैसे हमने इनको जमा कर रखा है वैसे ही हमको आधे आधे इंच एक्स्ट्रा रखना है फैब्रिक और कटिंग कर देना है। बाकी जो एक्स्ट्रा होगा वो हम बाद में कटिंग करके हटा देंगे। हमारी चोली कटिंग हो गई, बैक पार्ट कटिंग हो गया। अब ये हमारा तीरा। अब यहाँ से हमें स्लीव्स और बेल्ट दो चीज़ और निकालना है। अब हमारे पास इतना ही फैब्रिक बचा है, तो पहले हम स्लीव्स निकालेंगे। ये हमारा डबल में फोल्ड रखा है, एक बार और फोल्ड कर देंगे इसको। अब इसके ऊपर हम अपनी स्लीव्स रख लेंगे। अब ये यहाँ से जो कम पड़ रहा है वहाँ पर हम कली लगा देंगे। इसको खोलेंगे, एक फैब्रिक को साइड में करेंगे, एक ही फैब्रिक लेंगे और इसको यहाँ पर ऐसे करके पलट लेंगे। अब ये हमारा बॉर्डर वाला कपड़ा है जो हमारे बैक पार्ट में से बचा था, तो दो कलियां तो हम इसी में से निकालेंगे जिससे हमारी बॉर्डर आ जाए यहाँ पर और एक्स्ट्रा। तो इसको काट कर खोलेंगे क्योंकि ये यहाँ से हमारा बंद है। इसको यहीं पर ऐसे करके लगाएंगे, ये एक के ऊपर एक रखेंगे। अब इसको आस्तीन को यहाँ पर ऐसे पलट देंगे, तो यहाँ से हमारी एक कली तो निकल गई। अब इतनी बड़ी हमें कली एक और चाहिए, दो और ऐसी कली चाहिए, तो इसको ही रखेंगे इसके ऊपर, दो कलियां यहाँ से निकाल लेंगे। ये चार कलियां हमारी निकल गई हैं जो कि यहाँ पर ज्वाइंट हो जाएंगी। तो पाइपिंग की पट्टी हम नहीं निकाल रहे हैं क्योंकि हमें इस ब्लाउज में लेस लगाना है गले पर, इसलिए हम पाइपिंग नहीं निकाल रहे हैं। अगर आपको पाइपिंग निकालना होगी तो मैंने आपको तरीका बता दिया है कि आपको पाइपिंग कैसे निकालना होगी। हमारे पूरे Katori blouse cutting कंप्लीट हो गई है। आई होप आपको ये अच्छे से समझ में आ गया होगा और सारे डाउट भी क्लियर हो गए होंगे आपको कैसे इसको बनाना है। नेक्स्ट वीडियो में हम इसकी स्टिचिंग करेंगे और इसकी स्टिचिंग की वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आपको ये वाली वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।